प्रेस दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आप और नेवर मिस अनादर अपडेट की गई है पुलिस को सूचना मिली थी कि नगरपाली का कारेले के समीब तीन बदमाश हत्यारों से लेस हैं जो डगैती की योजना बना रहे हैं सूचना पर डियास पी जनिश सिंग तमर के निर्देश पर एसे चो महवीर सिंग शेखावत के नेतरुत में पुलिस ने मिलकर बदमाशों को चारों तरफ से घेर लिया यह बदमाश केसी बड़ी लूट को अंजाम देने वाले से ग्रफतार हुए शातिर मंजी तो राकेश बहरोड थाना छेतर के एवं जुबेर अलवर सदर थाना इलाके का निवासी है यह लोग 15 दिनों में 6 वारदातों को अंजाम दे चुके हैं इन बदमाशों से अन्य मामलों में भी खुला से होने की संभावना जाहिर के जा रही है वारदातों को अंजाम दे रहेे थे अब तक के जो पूस्तास की गई है उसमें करीब दरजन बर आठ दस वारदाते हैं प्रिसेंट लिजो की गई थी उनका खुलासा हुआ है इस सब्रमत में हम संदान कर रहे हैं और आगे जो तीन लोग हमने ग्रप्तार किये हैं एक तो मंजीट पुत्र महिपाल है जिसके करीब बहरोड थाने का इलाकर का रहने वाला है और इससे एक तो पिश्टल और एक कार् प्रामद हुई है और इसके खिलाब करीब एक गर्ज मुग्द में बहरोड थाने के रिकॉर्ड में दर्ज है दूसरा राकेश पुत्र अमिलाल अहीर है और ये बने जिंग पुरा नीम्राना का रहने वाला है और इसके खिलाब पी जो अप्रादिक प्रक्रण है उनकों र बाकि तो में सर्गना रोवित जाड वो मातन हेल थाना पड़ता है थाना सालावास जिला जजजर जलिया कर उसका रहने वाला है और यही में देंगर ये गैंग बना करके लूटता है ये पूर्वा के अंदर आप लोगों में ध्यानों 2011 के अंदर नीम्राना में भूप सिंग यार्दों के साथ मिर्ची डाल करके वार्दात इन्होंने की थी उस गटना में दुरान लोग मिले थे जेर में बंद रहे थे और उसके बाद से लोग अलग लग विभीन इलापर में ग्यांग बनाके एक लूटता को अंजाम देते ह है और आज भी यह किसी बड़ी लूट को किसी गारी को लूट को अंजाम देने क्या है